जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, railway के स्टूडेंट्स का हमेशा से एक सपना था कि railway का जो एग्ज़ाम कैलेंडर है वो जारी होना चाहिए, क्योंकि railway में vacancy का इंतज़ार करने के लिए स्टूडेंट को चार चार पाँच पाँच साल तक इंतज़ार करना पड़ता था। इसी वजह से railway स्टूडेंट का ये सपना था कि railway का भी एग्ज़ाम कैलेंडर जारी हो, जिसकी वजह से जो railway की वैकेंसीज हैं वो हर साल railway जारी करे, जिससे कि जो स्टूडेंट है उनको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिले। क्योंकि स्टूडेंट क्या करते हैं कि एक एग्ज़ाम की अगर चार पाँच साल तक लगातार तैयारी कर रहे हैं और उस बीच में वो vacancy नहीं आती है, जैसा कि अभी हुआ है कि पिछले 2018 से और अभी तक railway में एएलपी की vacancy नहीं आई थी, और जब vacancy आई है तो इतनी कम संख्या में आई है। तो कहीं ना कहीं इसी वजह से स्टूडेंट को इन सब बातों का डर रहता था कि railway में vacancy आखिर आएगी भी या फिर नहीं आएगी। तो दोस्तों, railway ने आपकी इस बात को बहुत अच्छी तरीके से सुन लिया है और आपका जो एग्ज़ाम कैलेंडर है, इतिहास में पहली बार railway का एग्ज़ाम कैलेंडर जारी हो चुका है दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है कि railway कब किस मंथ में कौन सी वैकेंसीज के नोटिफिकेशन आउट करेगा। और दोस्तों, अगर आप railway की तैयारी कर रहे हो तो साइंस का कितना इंपॉर्टेंट है आप सभी को अच्छी तरीके से मालूम होगा। तो अगर आप साइंस की बुक परचेस करना चाहते हैं तो किरण पब्लिकेशन की जो सार संग्रह है इसको आप परचेस कर सकते हैं, जिसमें कि आपको सत्ताईस हज़ार प्लस प्रश्नों का इसमें संग्रह दिया गया है, जो कि आपकी तैयारी को बेहतरीन तरीके से कंप्लीट करवाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो government of India, ministry of railways, railway recruitment board, annual calendar for RRB recruitments, issue of centralised employment notifications. तो यहाँ पर एक साइड में आपको टाइम पीरियड दिया गया है और एक साइड में आपकी किस कैटेगरी की vacancy आएगी वो बताया गया है। तो देखिए, सबसे पहले आपकी जनवरी से और मार्च के बीच में आपका नोटिफिकेशन आ जाया करेगा असिस्टेंट लोको पायलट का, एएलपी का आपका नोटिफिकेशन आ जाया करेगा जनवरी से लेके मार्च के बीच में। ठीक है दोस्तों, इसके बाद में आपका टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन आएगा अप्रैल से लेके जून के बीच में। कब? अप्रैल से जून के बीच में आपकी टेक्नीशियन का जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो जाया करेगा। फिर इसके बाद में जुलाई से लेकर सितंबर में आएगी आपकी एनटीपीसी की vacancy. एनटीपीसी का आपको मालूम ही होगा कि इसमें दो तरीके की जो vacancy है वो आती हैं, ग्रेजुएट लेवल और एक अंडर ग्रेजुएट लेवल। तो दोनों आपकी एक साथ में आ जाया करेगी। इसके अलावा आपका जुलाई से सितंबर के बीच में जूनियर इंजीनियर की भी vacancy आ जाया करेगी। जी हाँ दोस्तों, जेई की vacancy आपकी जुलाई से सितंबर के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी। और इसके अलावा आपकी जितनी भी पैरामेडिकल कैटेगरीज की जो वैकेंसीज होती हैं वो भी जुलाई से सितंबर के बीच में आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद में फिर आपके लास्ट स्टेज में आएगा अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में लेवल वन की जितनी भी पोस्ट होती है उन सबका नोटिफिकेशन, यानी कि आपकी ग्रुप डी की vacancy जो आएगी वो आएगी अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में। और इसके अलावा जितनी भी मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी होती है उन सब की वैकेंसीज भी आपको अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में देखने को मिलेगी। और नीचे आप देख सकते हो दो दो हज़ार चौबीस की डेट में ये जारी किया गया चेयरपर्सन railway रिक्रूटमेंट बोर्ड्स। तो दोस्तों, railway के इतिहास में सच में पहली बार ऐसा हो रहा है जब railway का जो एग्ज़ाम कैलेंडर है वो जारी किया गया है। ठीक है ना दोस्तों, तो कहीं ना कहीं ये railway की जितनी भी तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं उन सब के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी होने वाली है। दोस्तों, railway में ईयरली vacancy आने का फ़ायदा ये होगा कि कोई स्टूडेंट अगर किसी बार एग्ज़ाम में रह जाता है किसी गलती की वजह से, तो अगले साल उसको वापस से वो अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं अपना railway में जाने का जो सपना है उसको पूरा कर सकता है। दोस्तों, railway में ईयरली vacancy आने से एक बात ज़रूर है कि जो railway में vacancy की संख्या है वो अब जितनी अभी एलपी की vacancy आई है सेम उसी तरीके से railway में हर साल vacancy आया करेगी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट है उसको ये लगता था कि railway में जो बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आती है और कट ऑफ भी थोड़ा कम जाता है, तो वो कहीं ना कहीं एक जो घाटा है वो स्टूडेंट को रहने वाला है, क्योंकि अब हर साल अगर vacancy आएगी तो कम संख्या में vacancy आएगी, जिसकी वजह से जो स्टूडेंट है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी तैयारी को करते रहेंगे और जिससे इसका जो कट ऑफ है railway की किसी भी कैटेगरी का वो हाई जाने वाला है। दोस्तों, कहने का सीधा सा मतलब मेरा यही है कि अगर अब आपको railway में जाना है, railway में जॉब करना है, तो जितनी मेहनत आप पिछले दिनों कर रहे थे, पिछली वैकेंसीज में कर रहे थे, उससे भी अब आपको डबल मेहनत करने की ज़रूरत है, तब जाके जो आपका railway में जाने का सपना है वो सच होगा। बाकी railway के इस फैसले पर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like Share And चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि स्पेशली आपके लिए टाइम निकाल कर वीडियोस बनाता हूँ, तो आपका भी फ़र्ज़ है कि वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है ना। दोस्तों, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।